दोस्तों, शर्त लगा लो, paneer की इससे आसान रेसिपी आज तक आपने नहीं ट्राई करी होगी। cooker में ही बन जाएगी फटाफट, ना घंटों मसाला पीसना, ना ही जो है मसाले को देर तक भूनना, ऐसा कोई झंझट नहीं करना है। बस आप वीडियो को देखते जाओ बिना स्किप किए और इतना गजब का टेस्ट आने वाला है कि इतना अच्छा paneer आपने रेस्टोरेंट में भी नहीं खाया होगा, मेरी गारंटी है। तो सबसे पहले आपको cooker ले लेना है, कोई भी प्रेशर cooker आप लो, उसमें डाल दो दो मीडियम साइज़ के प्याज, दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मोटा मोटा काट करके एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दो, चार पांच लहसुन की कलियां डाल दो, एक हरी मिर्च डाल दो, दस बारह बादाम डाल दो, दस से बारह काजू डाल दो। ये हैं खड़े मसाले, काली मिर्च, तेज़ पत्ता और दो हरी इलायची। इसके साथ ही साथ में जाएगा बटर का टुकड़ा और साथ ही साथ जाएगा हनी। बटर नहीं है तो एक चम्मच घी डाल देना। शहद बहुत ज़रूरी है इसमें, एक चम्मच भर करके शहद डालना है। तो देखो सारी चीज़ें लेना है और सारी चीज़ें डाल देनी है। जो याद आता जाए इसमें से वो, अगर आप रेसिपी को ट्राई करने वाले हो लिख के रख लो या वीडियो को जब बनाना तो वीडियो को पॉज करके देखते रहना। अब डालना है इसमें एक बड़ा चम्मच पिसा हुआ धनिया पाउडर और इसमें अभी हम ना हल्दी डालेंगे ना ही मिर्ची डालेंगे। अगर आपको कलर वाली मिर्ची है तो वो यूज़ कर लो, या बेडगी मिर्ची है साबुत वाली तो उसे भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, बॉयल कर लो, अच्छा कलर आएगा जब मसाला पीसोगे। अब इसी में डाल दो एक कप दूध। ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हो तो सारी चीज़ों की क्वांटिटी ज़्यादा लेना। दूध बस इतना ही है, इतना होना चाहिए देखो, है ना। और अभी आप देखना बस हो जाएगा, दो मिनट तब होंगे जब paneer बनके तैयार हो जाएगा। देखो ढक्कन लगा देना है और ढक्कन लगा के इसे गैस पे रख देना है। चाहो तो मिला लो, ना चाहो तो वो भी ना मिलाओ। इस paneer को जो है जेंट्स लोगों को paneer बनाना ज़्यादा मुश्किल अगर लगता है या जैसे वो कभी अकेले होते हैं, उन्हें paneer खाने का मन है बाहर के जैसा, तो इस तरीके से paneer बना सकते हो। और अब देखो यहाँ पर गैस में चढ़ा दो और मीडियम कर दो फ्लेम को, लगभग चार सीटी लगा लेनी है मीडियम फ्लेम में आपने। चार सीटी के बाद में जब प्रेशर खुद से निकल जाए तब कुछ इस तरीके का हो जाएगा। तो अब आपने इससे तेज़ पत्ता निकाल के फेंक देना है। तेज़ पत्ता का काम हो चुका है ख़त्म। बाकी की जो भी चीज़ें हैं एज इट इज़ उठा करके आपको मिक्सी के जार में डाल लेनी है। अगर हल्का गर्म है तो बड़ा वाला जार लेना, पूरी तरीके से ठंडा कर लिया है तो छोटा वाला भी, या जिस हिसाब से जितना आ जाए उतना। गरम गरम मत पीसना, मिक्सी से बाहर फेंक देगा। थोड़ा सा पानी डाल लिया है और इसे अब बिल्कुल चिकना पीस लेंगे। अच्छा सा रेस्टोरेंट वाला कलर चाहिए तो एक सीक्रेट टिप बताऊं, बिल्कुल थोड़ा सा ऑरेंज वाला जो मसा आ, कलर होता है ना, फूड कलर, वो डाल देना। रेस्टोरेंट वाले वही डालते हैं।
और अब यहाँ पर मसाला तैयार है। वो जो cooker हमने जिसमें बॉईल किया था उसी को मैंने हल्का सा धो लिया है और अब इसमें डाल रही हूँ तेल। सरसों के तेल में ही देखो बना रही हूँ, कोई दूसरा तेल नहीं ले रही हूँ, ना ही पूरा मैंने बटर में बनाया है। एक छोटा सा टुकड़ा बटर का ले रही हूँ जो सरसों के तेल की पंजेंसी को थोड़ा कम करेगा। आप रिफाइंड ऑयल में बना लेना और अच्छा रहेगा, या फिर पूरा बटर में भी बना सकते हो। बटर नहीं है तो घी मिक्स कर लेना तेल के साथ में। अब तेल जैसे ही हल्का गर्म होगा ना, तभी इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा कसूरी मेथी, paneer के टुकड़े। ये देखो paneer के टुकड़े डाल करके मी लो फ्लेम पर इसे एक मिनट के लिए paneer को तेल और मसाले के साथ में हम भूनेंगे। एक मिनट से ज़्यादा बिल्कुल नहीं भूनना है आपने, या फिर आप चाहो तो बिल्कुल भी ना भूनो, फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। बस तेल जो है ना वो कच्चा नहीं रहना चाहिए। और अब हल्का नमक डाल दिया है जिससे कि paneer थोड़ा सा नमक अब्जॉर्ब कर ले। तो जैसे कि मैंने बताया इसमें बिल्कुल चम्मच चलाने की ज़रूरत नहीं है, मैं बस आपको यहाँ पे वीडियो में दिखाने के लिए दिखा रही हूँ। आप अगर बनाओगे तो वीडियो तो बनाओगे नहीं, तो आप ऐसे रफली बना लेना, बिल्कुल चलाना नहीं paneer डाल के। और इसके तुरंत बाद ही हम डाल देंगे ये जो मिक्सी में हमने मसाला पीसा था ना, उसे डाल देंगे। और मसाला जो मिक्सी में लिपट जाता है ना ढेर सारा, तो पानी डाल करके उसे रिंस करके इसी में डाल देना है, क्योंकि पानी की ज़रूरत अभी पड़ेगी हमें इसे पकाने के लिए। अब इसे हल्के हाथों से मिक्स कर लो बिल्कुल, जिससे कि तेल के साथ ये मिक्स हो जाए। देखो अभी से ये लगने लगा ना कितना कमाल का paneer, और ये ऑलमोस्ट बन करके तैयार है। बस ये अब दो से तीन मिनट की दूरी पर है। तो लो फ्लेम पर इसे आप तीन से चार मिनट पका लो, बिल्कुल लो फ्लेम में। cooker भारी तले का है, बिल्कुल लो फ्लेम में पकाऊंगी, ज़्यादा पानी नहीं डालूंगी, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा creamy creamy गाढ़ा गाढ़ा बनाऊंगी paneer. बहुत ही कमाल का paneer बना था, सच बताऊं तो ये वीडियो मैंने कब शूट किया था उसके बाद से मैं दो बार और इसी टाइप का paneer मतलब सेम रेसिपी से बना चुकी हूँ। इतना पसंद आया सभी को, मुझे और मेरे हस्बैंड को भी। सो वीडियो अब आ रही है तो आप ज़रूर ट्राई करना इसे। जब इस तरीके से ऊपर हल्का तेल जैसा छोड़ दे तो आप समझ जाइए कि paneer जो आपका बिल्कुल तैयार है, मसाला पक चुका है। चम्मच से आप ग्रेवी टेस्ट कर सकते हो, नमक वगैरह कम लग रहा हो तो नमक आप थोड़ा ऐड कर सकते हो। वैसे हल्का सा इसे नमक कम रखोगे, हल्की नेचुरल मिठास रहेगी ना। वो जो हनी डाला था हमने ना, हनी की वजह से इसमें बहुत गजब का टेस्ट आता है। और गैस देखिए ऑफ है, हमारा जो paneer है वो बनकर तैयार है। मैं आपको निकाल करके भी दिखा देती हूँ। देखो इसमें क्रीम व्रीम डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी इसमें काजू बादाम वगैरह पड़े हुए हैं। अगर आपके पास में काजू बादाम नहीं है तो मगज़ के बीज जो होते हैं, जो तरबूज के बीज होते हैं ना, वो आप ले सकते हो। लगभग आधा कटोरी के लगभग डाल देना, तो जब आप cooker में सारी चीज़ें बॉईल करोगे तब डाल देना। यहाँ पर देखिए कितना creamy लग रहा है paneer, क्या कहूँ मेरे पास वर्ड नहीं है कि ये कितना अच्छा बना था। आ, मैं बस बता नहीं सकती, बस इतना कह सकती हूँ कि आज तक जो सैकड़ों बार खाया है रेस्टोरेंट में paneer, लेकिन ये paneer इतना स्मूथ था, इतना creamy था, बेस्ट paneer लगा मुझे। तभी मैंने इसे दो बार और बना के खा चुकी हूँ मैं वीकेंड में। तो देखिए, अच्छी लगी हो रेसिपी तो कमेंट कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पर देख रहे हो वीडियो तो फेसबुक पेज को ज़रूर फॉलो करना फ्रेंड्स।